नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। आज मैं आपको रेण का, एरेंड का पौधा दिखा रहा हूँ, जो कि आपके सामने है। तो दोस्तों देख लीजिए, ये एरेंड का फल है, जो कि अभी फल लगा हुआ है। और ये देखिए दोस्तों, ये एरेंड का पत्ती है। तो दोस्तों, एरेंड का पौधा पूरे भारतवर्ष में पाया जाता है। यह पौधा बहुत ही नाजुक, बहुत ही कमज़ोर होता है। इस पौधे की ऊंचाई करीबन पंद्रह फुट तक ऊंचा पाया जाता है और मोटाई करीबन चार से पाँच फुट तक भी मोटा पाया जाता है। दोस्तों, यह बहुत ही नरम नाजुक होता है। इसकी शाखाओं को पकड़कर अगर ज़ोर से खींचेंगे तो यह खट करके टूट जाता है। और इसमें जो फल है तो ये देख रहे हैं आपके सामने ये फल है। और ये देखिए, ये फल सूखे हुए हैं जो सूख चुके हैं। अब ये सूखे फल के अंदर बीज निकलेंगे, वो बीज भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों, इस बीज को फोड़ने के बाद, तोड़ने के बाद उसके अंदर इस तरह से बीज निकला है। तो मेरा कहना यह है दोस्तों, करीबन एरेंड में सात प्रजातियाँ होती हैं। कुछ एरेंड बहुत बड़े बड़े होते हैं और कुछ बहुत छोटे छोटे होते हैं। ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये छोटे प्रजाति का है, लेकिन फ़ायदा सबका एक समान ही होता है, गुण सब में एक जैसा ही होता है। तो देखिए दोस्तों, ये जो है एरंड की, एरंड का बीज है और इस बीज को फोड़ने के बाद गिरी निकलता है। वह गिरी सफ़ेद सफ़ेद होता है, उसी गिरी से तेल बनता है। उस तेल को कोलेस्ट्रॉल ऑयल के नाम से मेडिकल स्टोर में या किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर में, दवा दुकान में हर जगह मिलता है। उस तेल से जो है, तो दोस्तों उस तेल से बहुत सारे आयुर्वेदिक में दवाई बनता है। और इस रेण के तेल के अंदर विटामिन ई का मात्रा बहुत ही अधिक होता है, जो त्वचा रोगों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों, विटामिन ई की अधिक मात्रा जो है त्वचा को सॉफ्ट बनाता है, त्वचा को चिकना करता है। तो इसलिए इस तेल का उपयोग काफ़ी ब्यूटिशियन या ब्यूटी प्रोडक्ट में इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, ये जो देख रहे हैं पौधा, ये पौधा नहीं, एक तरह से पूरी तरीके से आयुर्वेदिक औषधि गुणों से भरा हुआ पौधा है। तो दोस्तों, वह तेल बहुत ही आयुर्वेदिक उपयोगी तेल है। अगर उस तेल को दर्द के स्थान पर धीरे धीरे मसाज किया जाए घुटनों के अंदर तो दर्द में आराम मिलता है। वह तेल अगर चेहरे पर मसाज किया जाए तो दोस्तों चेहरे का जो त्वचा रहता है वो टाइट हो जाता है, बुढ़ापा जल्दी आ नहीं पाता है, चेहरे पर चमक आता है। अगर उसी तेल को बालों में लगाया जाए तो बाल मजबूत होता है और मोटे मोटे होते हैं और काले भी होते हैं। और दोस्तों, किसी आदमी का, पुरुष का अगर पर्सनल पार्ट कमज़ोर है तो उस पर्सनल पार्ट में वह एरेंडल का तेल दो चार बूंद लेकर धीरे धीरे हल्का हल्का मसाज करे तो जितनी भी विकृतियां हैं, जो भी खराबी हैं, वो कुछ दिनों में समाप्त हो जाएंगे। और दोस्तों, पर्सनल पार्ट पे अगर दो चार बूंद रेण का, एरेंडल का तेल लगाया जाए तो पर्सनल पार्ट का जो है स्ट्रॉन्ग पावर बढ़ता है।
और दोस्तों, अगर एरंडल का तेल करीबन 10 से 20 ग्राम दूध के साथ में डालकर पी लिया जाए तो जुलाब होकर पेट साफ हो जाता है और पेट साफ होने के वजह से पेट के अंदर की एसिडिटी और विषैले पदार्थ शरीर के अंदर के जो भी है सब निकल कर बाहर आ जाते हैं, जिस, जिससे शरीर में अगर दर्द हो, पीड़ा हो तो शांत होता है। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर किसी को ब्लड प्रेशर हाई हमेशा रहता हो तो वह रेण एरंडल के तेल को न पिए, क्योंकि एरंडल का तेल काफ़ी गर्म होता है, एसिडिटी को पैदा भी कर सकता है। जिस तरह से यह पेट को साफ करता है, अगर डोज कम मिलने पर यह एसिडिटी बनाता है, जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ भी सकता है। इसलिए ब्लड प्रेशर के रोगी जो है सोच समझकर किसी अच्छे वैद्य के नज़र किसी अच्छे वैद्य के देख रेख में ही इस्तेमाल करें। और हाँ दोस्तों, ये एरंडल का तेल फटे हुए स्त्रियों की जो एड़ी रहता है, उस फटे हुए एड़ी में भी आप इस्तेमाल कीजिए तो फटा हुआ एड़ी जो है कुछ दिनों में भर जाएगा। तो दोस्तों, अगर एरंडल के तेल से पूरे बॉडी में मसाज किया जाए तो पूरा बॉडी सॉफ्ट हो जाएगा, चमकीला हो जाएगा, चमकने लगेगा, किसी भी तरह का त्वचा रोग होगा शरीर में, बदन में, वह नष्ट हो जाएगा।